प्यारे बच्चों नमस्कार। अभी इस video में हम संख्या ग्यारह में छः का भाग कैसे दें, यानी इलेवन डिवाइडेड बाई सिक्स या इलेवन बाई सिक्स कैलकुलेट करेंगे। बिल्कुल सिंपल है। देखिए, हम यहाँ पर छः का भाग कब दे पाएंगे? जब संख्या क्या हो, छः से बड़ी या छः के बराबर। देखिए, भाग देने की शुरुआत कैसे करें, पहले इस बात को समझना ज़रूरी है। यदि ये आपने सीख लिया तो आपके भाग में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो देखिए, यदि एक अंक की संख्या है तो यहाँ पर पहले हम एक अंक के साथ तुलना करेंगे। क्या यह छः से बड़ा है? एक आ रहा है, देखिए एक अंक लेने पर, जो कि छः से छोटा है। सोचिए, यदि नौ होता, ठीक आठ होता या छः खुद होता तो वो क्या होते, छः के बराबर या छः से बड़े होते तो भाग चला जाता। लेकिन ये एक आपका छः से छोटा है तो फिर क्या करें, अगले अंक को और शामिल करेंगे। कितना बन गया, ग्यारह। अब हम छः का पहाड़ा कितनी बार लें, बेसंग बारह। दो बार लेने पर ग्यारह से बड़ा आ रहा है, एक बार लेने पर आपका कितना आ रहा है, छः आ रहा है। कितनी बार लिया, एक बार, भाग गया एक बार, कितना आ रहा है, छः। उसके बाद क्या करना है, इसको घटाना है। ग्यारह माइनस छः कितना आ गया, पाँच। अब हम आगे divide करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर पॉइंट लगाएंगे। जहाँ पॉइंट लगाने के बाद हमारे पास क्या पावर आ जाती है, घटाने पर जो संख्या है इसके साथ ज़ीरो लिख सकते हैं। कितना ज़ीरो, केवल एक। कितना बन रहा है, पचास। अब हम छः का पहाड़ा सात बार लेते हैं, बयालीस आता है। छः का पहाड़ा हम आठ बार लेते हैं, कितना आता है, अड़तालीस। कितने बार लिया, आठ बार, कितना आ गया, अड़तालीस। फिर हम इसको जैसे ऊपर माइनस किया ठीक वैसे ही यहाँ माइनस करेंगे। पचास माइनस अड़तालीस कितना आ गया, दो। क्योंकि पॉइंट लगा रखा है तो हमारे पास क्या पावर है, जीरो लिख सकते हैं। अब जैसे हम छः का पहाड़ा तीन बार बोलते हैं, कितना आता है, अट्ठारह। कितने बार बोला, तीन बार, कितना आ गया, अट्ठारह। फिर माइनस किया, फिर दो आ गया, ठीक है, फिर आपका बीस बन गया, फिर कितना आ गया, तीन बार, फिर आ गया अट्ठारह, माइनस किया दो बार, दो आ गया, ठीक है। तो ऐसे करके आपका आगे चलता रहेगा। एक पॉइंट आठ तीन तीन या एक पॉइंट आठ तीन।